Hey guys, welcome back to our YouTube channel. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं materia Medica series का लेक्चर नंबर सेवन। हम छः मेडिसिन पिछले लेक्चर्स में कवर कर चुके हैं। Abrotanum, aceticum acidum, aconitum napellus, Actaea racemosa, Aesculus hippocastanum, Aethusa cynapium. आज हम पढ़ेंगे Agaricus Muscarius. अगर आपको ये सीरीज़ के जो लेक्चर्स हैं उनसे कुछ अच्छा देखने को मिल रहा है, अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट से रिलेटेड या मटेरिया से ही किसी और बुक से किसी से भी लेक्चर चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट है या फिर मतलब आपको किसी और टॉपिक पे ओवरऑल होम्योपैथी के किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं और मैं उस पर वर्क करूँगी। और इसके बाद मटीरिया के बाद हम कौन सी सीरीज स्टार्ट करें, किस सब्जेक्ट की, वो भी आप बता सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Agaricus Muscarius. Agaricus Muscarius का एक और नाम है अमेंसिया मस्केरिया। इसका कॉमन नेम है टोड स्टूल और बग अगेरिकस। ठीक है, ये एक फंगस है और इस मेडिसिन, हर मेडिसिन की हमने एक कैरेक्टरिस्टिक बनाई थी माइंड में। जैसे एक्यूजा पढ़ा था इससे पहले हमने, तो हमने सोचा था कि एक बेबी है जिसको, जिसका सी एन एस और जी I T affected है और हर जगह फंक्शन डिक्रीज़ हो रहा है, वो कुछ भी खा रहा था तो उसे इन, वो पच नहीं रहा था, ईदर फूड और ड्रिंक, मतलब मिल्क हुआ कुछ भी हुआ, बेबी है तो मिल्क और थोड़ा बड़ा ग्रोन बेबी है तो फूड भी डाइजेशन नहीं हो रहा था। तो मैं ओवरऑल उसकी जी I T और सी एन एस ख़राब था जो भी, और बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। तो अगर प्रॉपर खा नहीं रहा था तो उसको वीकनेस जैसी कंडीशन आ रही थी, ड्रॉजीनेस, वर्टिगो, हेडेक, ये सारी, और दूसरी तरफ नॉमनेस और वो सारी कंडीशंस आ रही थी। तो हमने एक वो इमेज बना ली जिससे हमें काफ़ी चीज़ें याद रही। तो अलग-अलग उसमें हमें पता चल गया, जैसे हेड अगर हम पढ़ रहे हैं तो हेड में वर्टिगो देखने को मिल रहा था विद ड्रॉजीनेस। ऐसे ही जी I T में हमने देखा तो इंडाइजेशन है क्योंकि उसे कुछ पच नहीं रहा, वॉमिट कर रहा था, ग्रीन वॉमिटिंग थी, कॉपियस, ये सब। तो वैसे ही यहाँ पर अगेरिकस मस्कैरिस की एक पिक्चर हम इमेजिन करें, धीरे धीरे हम उसमें पॉइंट्स ऐड करते जाएंगे, पर इनिशियली अगर हम एक टर्म लेकर चलें तो ये ड्रिंकर के लिए है जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेता है, या फिर एक पर्सन जो बहुत ज़्यादा एडिक्ट है किसी चीज़ के लिए, सेक्सुअल, सेक्सुअली किसी चीज़ के लिए एडिक्ट हो, या फिर ड्रग्स या फिर ड्रिंक अल्कोहल वगैरह। तो हम ये इमेज बना के चलेंगे और धीरे धीरे सारे सिम्टम्स कवर करेंगे। The fungus contain several toxic compounds, the best known of which is muscarine. Fungus में बहुत सारे टॉक्सिक कंपाउंड हैं जिसमें से बेस्ट कौन सा है, muscarine. The symptoms of poisoning do not develop at once, usually twelve to fourteen hours elapse before the initial attack. अब ये प्लांट के बारे में, सॉरी फंजाई के बारे में बताया गया है कि जो फंगस है अगेरिकस मस्कैरिस, उसमें बहुत सारे टॉक्सिक कंपाउंड होते हैं जिसमें से एक बेस्ट नोन कंपाउंड कौन सा है, मस्कैरिन है। और जो उसके सिम्टम्स हैं पॉइजनिंग के वो एक बार में नहीं आते, बारह से चौदह घंटे के बाद इलेप्स होता है, मतलब इनिशियल अटैक कितने, बारह से चौदह घंटे बाद, ठीक है। There is no antidote, treatment is entirely symptomatic. Symptomatic treatment है, इसका कोई भी एंटीडोट नहीं है। ये श्रीनर ने बताया था, तो ठीक है। Agaricus act as an intoxicant to the brain producing more vertigo and delirium than alcohol. अब हमने पढ़ा था क्या है कि बहुत ज़्यादा किसी चीज़ से अडिक्ट है, तो अडिक्ट है तो इंटॉक्सिसिटी भी होगी, तो अगेरिकस किसकी तरह एक्ट करता है, इंटॉक्सिकेंट टू द ब्रेन, जिससे वर्टिगो प्रोड्यूस होता है और अल्कोहल वाले जो सिम्टम्स हैं, ड्रग्स वाले जो सिम्टम्स हैं, भांग वगैरह, मतलब कोई भी हमने ऐसी नशे वाली चीज़ ले ली उसके जो सिम्टम्स हैं उससे भी ज़्यादा डिलीरियम आएगा इसमें। Followed by profound sopor with lowered reflexes, और जिसके बाद रिफ्लेक्सेस हमारे कंट्रोल्ड होंगे या फिर हम कह सकते हैं कि अनकंट्रोल्ड होंगे, सॉरी रिफ्लेक्सेस हमारे अफेक्ट होंगे, ठीक है। Jerking, twitching, trembling and itching are strong indications. तो जर्किंग, ट्विचिंग, ट्रेम्बलिंग और इचिंग देखने को मिलेगी। Incipient phthisis is related to tubercle diathesis. अब जो अगेरिकस मस्कैरिस है उसमें कौन सा डायथीसिस है, ट्यूबरकुलर डायथीसिस है, अनीमिया, कोरिया, ये सब देखने को मिलेंगे। ट्विचिंग सीजेस ड्यूरिंग स्लीप, और जब सो जाएगा तो ट्विचिंग नहीं होगी। अब आपने देखा है कि अगर किसी ने बहुत ज़्यादा कोई अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन में चला गया तो वो क्या है, अगर वो सो जाता है तो कुछ नहीं पता चलता, लेकिन जैसे उठेगा तो उसे ट्विचिंग रहता है। उसके बहुत सारे रिफ्लेक्सेस होते हैं कि इधर मतलब प्रॉपर वॉक भी नहीं कर रहा है, एक गेट उसकी वो हो जाता है, तो वो सारे सिम्टम्स बताए गए हैं। तो ड्यूरिंग स्लीप सीज हो जाएंगे क्योंकि वो नशे में है, ठीक है, नशे वाले सिम्टम्स आ रहे हैं उसे। Various forms of neuralgia and spasmodic affection, neuralgia और स्पेजमोडिक अफेक्शंस की बहुत सारी फॉर्म दिखेंगी। स्पेज्म क्यों है? क्योंकि किसी चीज़ का इंटॉक्सिकेशन हो गया तो स्पेज्म आना नॉर्मल सी बात है। Neurotic skin problems are pictured in the symptomatology of this remedy. Neurotic skin problems भी दिखेंगी रेमेडी की, जो सिम्टल सिम्टमेटोलॉजी अगर हम देखेंगे तो उसमें हमें स्किन पे अफेक्शंस भी दिख रहे हैं। It correspond to various forms of cerebral excitement rather than congestion. Congestion से ज़्यादा इसमें क्या मिलेगा, सेरिब्रल एक्साइटमेंट। जब हम कोई भी ड्रग लेते हैं, कोई भी नशीला पदार्थ लेते हैं, तो क्या वो हमारे सेरिब्रम पे एक्ट करता है, हमारे ब्रेन पे एक्ट करता है, तो हमें हमें मेनली क्या देखने को मिलता है, सेरिब्रल एक्साइटमेंट। वो कुछ भी हो सकता है, रो सकता है, हंस सकता है, कोई भी इमोशनल डिस्टर्बेंस हो सकता है, या फिर कोई भी एक्साइटमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। This is indicated in delirium of fevers, fevers के डिलीरियम पर नॉर्मली अगर हम देखें कोई बंदा डिलीरियम में है किसी डिसीज़ की वजह से या किसी को ट्विचिंग हो रही है, तो किसी किसी को नींद में भी हो सकती हैं, किसी किसी को नींद में भी कंप्लेंट्स आती हैं, पर क्योंकि हम यहाँ इमेजिन कर रहे हैं ऐसे ड्रग पिक्चर को जो टॉक्सिसिटी कॉज करता है। तो हम वो ड्रग्स वो याद कर रहे हैं, वो एफएमटी वाले वो मटेरियल्स जिससे टॉक्सिक टॉक्सिसिटी हो रही थी, जैसे ओपियम हुआ, अल्कोहल हुआ, लेड हुआ, पॉइजनिंग टॉक्सिसिटी। तो उनसे क्या होता है कि जब पर्सन नींद में होगा, स्लीप, ड्यूरिंग स्लीप, तो वो क्या है, स्लीप में है तो कोई सिम्टम्स हमें नहीं दिखते। लेकिन अगर उसे थोड़ा भी हो, होश आएगा, जैसे हमने ओपियम में पढ़ा था कि स्लीप में होगा तो उसे नींद आने में दिक्कत होगी, लेकिन एक बार वो सो जाएगा तो सो जाएगा। तो ये वही है, हम उसको वैसे ही कनेक्ट करेंगे, ठीक है। अल्कोहलिज्म में डिलीरियम ट्रेमेंस देखने को मिलते हैं, general paralysis, sensation as a pierced by needles of ice, ये इंपॉर्टेंट है। जनरल पैरालिसिस मिलेगी, लेकिन ऐसा सेंसेशन होगा जैसे आइस के नीडल्स को कोई चुभो रहा हो उसमें। तो ये जो भी इटैलिक में होता है वो इम्पोर्टेंट होता है ड्रग पिक्चर का, ये वो अनकॉमन फीचर या फिर हम कहें की नोट वो है ये। Sensitive to pressure and cold air, cold air से और प्रेशर से आराम मिलेगा। अब देखो नीडल्स ऑफ आइस कोई चुभ हो रहा है, उसको ऐसा सेंसेशन हो रहा है कोल्ड, फिर भी तो जब उसे ऐसा सेंसेशन हो रहा है तो उसे प्रेशर से और कोल्ड एयर से उसे सेंसिटिव है, सेंसिटिव आराम नहीं मिलेगा, सेंसिटिव है मतलब उसे दिक्कत होगी ठंडे से और प्रेशर से। वॉयलेंट वियरिंग डाउन पेन, बहुत ज़्यादा वियरिंग डाउन सेंसेशन हो रहा है, बहुत ज़्यादा violent. Severe symptoms appear diagonally like the right arm and the left left leg. तो यहाँ पर क्या है, जो सिम्टम्स हैं वो डायगोनली दिखेंगे उसे, मतलब अगर राइट आर्म में है तो दूसरा क्या है, लेफ्ट लेग में दिखेगा। आगे हम एक मेडिसिन पढ़ेंगे जिसमें इसके अपोजिट सिम्टम्स आएंगे, मतलब लेफ्ट आर्म राइट लेग, तो वो भी हम पढ़ेंगे। Symptoms appear diagonally like the right arm and the left leg. Okay, pains are accompanied by sensation of coldness, numbness and tingling. Pain होगा किसके साथ साथ, coldness, sensation of coldness, cold से तो उसे दिक्कत है ही है, तो वो नमनेस और टिंगलिंग भी मिलेगी। जब हम बहुत ज़्यादा किसी टॉक्सिटी में चले गए, अल्कोहल भी अगर कोई बहुत ज़्यादा ले लेता है तो उसे नमनेस वाला सेंसेशन आता है, कोल्डनेस फील होगी, टिंगलिंग सेंसेशन होगा। तो ये हम ऐसे रिलेट कर पाएंगे। माइंड में क्या होगा, अब जैसे मान लो किसी ने अल्कोहल ले ली, बहुत ज़्यादा दारू पी ली, शराब बहुत ज़्यादा ले ली, तो क्या गाएगा, ज़्यादा बोलेगा, लेकिन तुम उससे कुछ पूछोगे तो उसका मन होगा तो जवाब देगा और कुछ भी उल, उल्टा सीधा बोलेगा। तो वही है, sings talk but does not answer. Loquacity, बहुत ज़्यादा लोकेसिटी आ जाती है किसी किसी में, कोई कोई कम बोलता है पर समटाइम्स it's लोकेशियस। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये बहुत लोकेशियस होगा। एवर्जन टू वर्क, कोई काम कैसे कर सकता है।
आफ्टर इंटॉक्सिकेशन तो एवर्जन टू वर्क इनडिफरेंस में चला जाएगा, इनडिफरेंस है, फियरलेस हो जाते हैं लोग, बोलते हैं ना कि अरे थोड़ा टिका लो जाके हिम्मत आएगी, तो वो फियरलेस हो जाते हैं। Delirium characterise by singing, shouting and muttering rhymes and prophecy. अब कोई बहुत ज़्यादा नशे में है तो वो कुछ भी बड़बड़ाएगा, तो राइम्स, मटरिंग, प्रोफेसी, शाउटिंग चिल्ला भी सकता है, सिंगिंग गाएगा, तो वो डिलीरियम की कंडीशन में ये सब होगा। Begins with paroxysm of yawning, और योनिंग के पैरोक्सिम्स आएंगे, ओके, स्टार्ट होगा। The proving swing, अब यहाँ पर सेरिब्रल एक्साइटमेंट है मेन अगेरिकस मस्कैरिस में, तो उसको चार स्टेज में लाया गया है कि क्या क्या होगा। तो सबसे पहले स्लाइट स्टिमुलेशन, थोड़ा सा स्टिमुलेशन कैसे, जिसमें चीयरफुलनेस, करेज, लोकेसिटी और एक्सेल्टेड फैंसी आती है। अब जब कोई हल्की थोड़ी डोज लेगा, अगर अगर किसी ने एक पैक पिया है या दो पैक पिया है, कैपेसिटी के अकॉर्डिंग दो पैक पिया है, तो उससे क्या होगा, अल्कोहल से हम समझेंगे, फिर इससे रिलेट करेंगे, मतलब वहाँ से हम रिलेट करके इसके फीचर्स को याद रखने की कोशिश कर रहे हैं। तो, तो क्या होगा, थोड़ी थोड़ी चीयरफुलनेस आएगी, अंदर से कुछ अच्छा अच्छा लगेगा, करेज आ जाता है लोगों में, बहुत ज़्यादा बोलने लगते हैं, लोकेसिटी और एक्सेल्टेड फैंसीज, ठीक है। फिर मोर डिसाइडेड इंटॉक्सिकेशन अगर ज़्यादा हो जाएगा तो great mental excitement and incoherent talking, कुछ भी बोलेगा, इमोडरेट गेटी अल्टरनेट्स एंड मेलनकोली, ठीक है, वही मेलनकोली, सैड हो जाते हैं लोग, रोने लगते हैं, प्रॉपर चल नहीं पा रहे, ठीक है। Perception of relative size of object is lost. अब उसको इतना जो मोर डिसाइडेड इंटॉक्सिकेशन का मतलब है इतना टॉक्सिसिटी में चला गया कि अब वो साइज रिलेट नहीं कर पा रहा है, मतलब उससे छोटी चीज़ भी बड़ी लग रही है। टेक्स लॉन्ग स्टेप्स, बड़े बड़े स्टेप्स लेगा and jumps over small object, और छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स पे भी जंप कर जाएगा। As if they were trunk of trees, जैसे वो पेड़ की शाखाएं हों, ऐसे जंप कर जाएगा। उसे पेंसिल भी रख दोगे ना तो भी उसे ऐसे कूद के जाएगा, ये वाला। A small hole appears as a frightful chasm, एक छोटा भी छेद खाई जैसा दिखेगा उसे। A spoon of water an immense lake, एक, एक चम्मच पानी को झील जैसा पानी बोलेगा, भाई पानी से डर लग रहा है, बाल्टी रखी है डूब जाऊंगा डूब जाऊंगा, ये वाले symptoms. Physical strength is increase, physical strength बढ़ जाएगी। Can lift heavy loads, heavy loads उठा सकता है। ट्विचिंग अकम्पनीज ऑल सिम्टम्स, और सारे सिम्टम्स में ट्विचिंग आएगी। फिर है third stage. Third stage produces a condition of furious और raging delirium, screaming, raving, wants to injure him, injure himself. Third stage में क्या है, फ्यूरियस और रेजिंग डिलीरियम में, मतलब स्टार्टिंग में जो डिलीरियम था उसमें सिंगिंग, शाउटिंग ये सब चल रहा था, करेज था, लोकेसिटी थी, चीयरफुलनेस था। अब क्या रेजिंग, अब उसे गुस्सा आ रहा है, फ्यूरियस हो जाएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, खुद को इंजर करेगा, लोगों को भी करने की कोशिश करेगा।
फोर्थ स्टेज में मेंटल डिप्रेशन, अब बहुत ज़्यादा एंगर आएगा, जब भी किसी को बहुत गुस्सा आता है तो फिर डिप्रेशन तो होता ही है उसे बाद में कि यार मैंने ये क्यों कर दिया। तो हम वैसे भी याद करके देख सकते हैं, जब तुम्हें बहुत गुस्सा आया तुम तोड़ फोड़ करते हो, फिर बाद में रियलाइजेशन होता है यार ये क्यों कर दिया, तो that is depression. तो मेंटल डिप्रेशन है फोर्थ स्टेज में। लैंग्योर इंडिफरेंस में चला जाएगा, कंफ्यूजन होगी, डिसइंक्लिनेशन टू वर्क, वर्क नहीं करना चाहेगा। We do not get the active cerebral congestion of belladonna but a general nervous excitement such as is found in delirium tremens और डिलीरियम ऑफ फीवर्स। मतलब यहाँ पर सेरिब्रल कंजेशन बेलाडोना वाला एक्चुअल तो नहीं है, एक्टिव तो नहीं है, पर हमें एक जनरल एक्साइटमेंट देखने को मिल रही है जैसे डिलीरियम ट्रेमेंस में और डिलीरियम ऑफ फीवर्स में। नेक्स्ट सिम्टम है हेड का। Vertigo from sunlight and on walking, head in constant motion. Epilepsy यहाँ भी देखने को मिल रही है। अभी तक हमने जो मेडिसिन पढ़ी है उनमें मेनली एपिलेप्सिक सिम्टम्स हमें देखने को मिले हैं। वर्टिगो किससे होगा? सनलाइट से, वॉकिंग पर, कांस्टेंट मोशन में, ठीक है। हेड कांस्टेंट मोशन में रहेगा, मतलब एपिलेप्सी की कंडीशन है। Falling backward as if a weight was put on occiput, और हेड है ना पीछे की तरफ फॉल करेगा जैसे कि ऑसिपुट पर वेट पुट कर दिया हो, मेनिंजाइटिस की कंडीशन होगी। Okay, lateral headache as if from a nail, lateral headache होगा जैसे कील चुभोई है किसी ने, जैसे कॉफिया और इग्निशिया में होता है, ठीक है। Dull headache from prolong desk work, desk work, ज़्यादा टाइम तक डेस्क वर्क करेगा तो उसे डल हेडेक होगा। Icy coldness like icy needles और स्प्लिंटर्स, ये सब फील होंगे। आइसी नीडल्स, आइसी कोल्डनेस हम देख चुके हैं। Neuralgia with an icy cold head, icy cold head के साथ न्यूरेल्जिक हेडेक है। Desire to cover the hand warmly, हाथों को कवर करना चाहेगा वार्मली, साइलेशिया में होता है ये। Headache with epistaxis, a thick mucoid discharge, headache होगा उसके साथ साथ एपिस्टैक्सिस मतलब नाक से खून आएगा, वो भी थिक म्यूकॉइड आएगा, ओके, डिस्चार्ज होगा। आईज में क्या है? आईज में reading difficult as type seems move swim, italic again important, reading difficult होगी as type seems move swim. तो रीडिंग इसलिए डिफ़िकल्ट है कि उसको जो वर्ड्स हैं वो ऐसे लग रहे हैं कि मूव कर रहे हैं, स्विम कर रहे हैं। वो अब नशे में है तो फिर वर्ड्स एक जगह पे हर चीज़ चलती हुई दिखेगी, तो वर्ड्स तो बहुत बड़ी बात है ना, वही है। वाइब्रेटिंग स्पेक्टर्स, स्पेक्टर्स डिप्लोपिया की कंडीशन होगी, डिम एंड फ्लिकरिंग विजन होगा, asthenopia from prolong strain, spasm of accommodation. Asthenopia होता है कि वीकनेस हो गई, आईज प्रॉपर खुल नहीं पा रही, स्ट्रेन पड़ रहा है उन पर, प्रॉपर देख नहीं पा रहा वो, तो प्रोलॉन्ग स्ट्रेन से या फिर स्पेज्म ऑफ अकोमोडेशन की वजह से एस्थेनोपिया की कंडीशन देखने को मिलेगी। Twitching of lids and eyeballs, eyeballs और लिड्स में ट्विचिंग देखने को मिलेगी। Margins of lids red, itch, burn and agglu टिनेट जो मार्जिन्स होंगी लिड्स की वो रेड हो जाएँगी, इची होंगी, बर्न बर्न मतलब जलन होगी उन पर और चिपक जाएँगी, जैसे ब्लेफराइटिस की कंडीशन में होता है सेम वही, मतलब ब्लेफराइटिस वाली कंडीशन है कि जो पलकें हैं, जो हम कहते हैं पलकें मार्जिन जहाँ पर हम काजल अप्लाई करते हैं तो वो आपस में चिपक जाएँगी, स्वेल कर जाएँगी। इनर कैंथाई बहुत ज़्यादा रेड होगा, ठीक है। ईयर में क्या है, burn and itch as a frozen, burn होगा, इची फील होगा जैसे फ्रोजन है फ्रॉस्ट बाइट की वजह से, ठंडा सेंसेशन तो हर जगह से, ट्विचिंग मिलेगी मसल्स अराउंड ईयर और नॉइजेस, टिनिटस की कंडीशन देखने को मिल रही है यहाँ। Nose, nervous nasal discharge disturbances होंगे, इचिंग इंटरनली एक्सटर्नली, एक्सटर्नली भी इचिंग होगी नोज में, इंटरनली भी होगी। Spasmodic sneezing after coughing, coughing के बाद स्पैज्मोडिक स्नीजिंग होगी। स्पैज्मोडिक मतलब एक पैटर्न में, एक स्पैज में, जैसे एक दो तीन ऐसे करके। सेंसिटिवनेस बहुत ज़्यादा, वाटरी नॉन इन्फ्लेमेटरी डिस्चार्ज निकलेगा। Inner angles very red, inner angles जो नोज़ के हैं बहुत ज़्यादा रेड होंगे। फीटेड डार्क ब्लडी डिस्चार्ज निकलेगा। एपिस्टेक्सिस ओल्ड पीपल में देखने को मिलेगा। Sensation of soreness in the nose and mouth. Okay, facial, face में क्या है, फेशियल मसल्स स्टिफ फील होंगी, ट्विचिंग ट्विचिंग होगी। फेस में इचिंग और बर्निंग, इचिंग और बर्निंग हर जगह हो रही है, पर जो उसकी बर्निंग है ना वो कोल्ड की वजह से, not not from hot, ठीक है। लेंसिनेटिंग टीयरिंग पेन होगा चीक्स में, एज ऑफ स्प्लिंटर, स्प्लिंटर जैसा फील होगा। Neuralgia as if cold needles rain through the nerves और sharp pieces of ice touch them. अब उसे ऐसा लगेगा कि कोई नीडल्स चुभो रहा है बर्फ़ की, कोल्ड नीडल्स, ठंडी नीडल्स चुभो रहा है थ्रू द नर्व्स, या फिर उसे ऐसा लगेगा कि शार्प पीसेस, आइस के नुकीले शार्प पीसेस उसे टच किए जा रहे हैं। माउथ में burning and smarting of lips मिलेगा, herpes labialis, twitching sensation, taste sweet होगा, aphthae at the root of mouth, root roof of mouth पे एप्थे मिलेंगे, रूफ ऑफ माउथ यानी कि जॉ, जॉ। स्प्लिंटर लाइक पेन मिलेगा टंग में, thirsty all the time, very thirsty all the time thirsty, तो थर्स्टी बहुत है ये मेडिसिन, क्योंकि अगेन अल्कोहल ली या ड्रग लिया, कोई भी ऐसा लिया, भाँग वगैरह लेते हैं तो बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, गला सूखता रहता है, सूखता रहता है, और बोलते हुए ज़्यादा पानी पीना चाहिए डिटॉक्स करने के लिए खुद को, तो वही थर्स्टी ऑल द टाइम रहेगा। ट्रिमुलस टंग होगी, ट्रिमुलस टंग का मतलब है सेकिंग ऑल द टाइम, तो जब वो कुछ भी बाहर भी निकालेगा, बोलने की कोशिश करेगा तो शेक करेगी हमेशा, टंग वाइट होगी। ट्रिमुलस टंग लेकेसिस में भी देखने को मिलती है। फिर है थ्रोट, थ्रोट में क्या है, stitches along the Eustachian tube to the ear, feels contracted, small solid balls of phlegm throw up, dryness of pharynx, dysphagia, scratching in the throat, can't sing a note. तो यही सब बताया कि यूस्टेशियन ट्यूब से ईयर तक स्टिचेस फील होंगे उसे, कॉन्ट्रैक्शन फील होंगे, छोटी छोटी वॉल्स फेंक दी गई हैं ऐसा लगेगा, सॉलिड बॉल्स। ड्राइनेस रहेगी फेरिंग्स में, अब ड्राइनेस है तो स्वेलिंग में दिक्कत होगी तो डिस्पेजिया भी हो गया, अब ड्राइनेस है तो इचिंग भी होगी, स्क्रैचिंग मिलेगी and can't sing a note, और गा नहीं पाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, ड्राइनेस में इंसान बोल नहीं पाता तो ये गाएगा कैसे। Okay, stomach empty eructation, empty eructation and tasting of apple, apple जैसा टेस्ट आएगा स्टमक से। Nervous disturbances with spasmodic contraction, nervous disturbances देखने को मिलेंगे स्पेजमोडिक कॉन्ट्रैक्शन के साथ, हिचकियाँ आएंगी बहुत ज़्यादा, अननेचुरल हंगर होगी, मतलब बहुत नॉर्मल इंसान से अलग बहुत ज़्यादा खाएगा। Flatulent distension of the stomach and abdomen, flatulent distension देखने को मिलेगा स्टमक और एब्डोमन का। प्रोफ्यूज इनऑर्डरस फ्लैटस, बहुत ज़्यादा फ्लैटस आएगा पर इनऑर्डरस बदबू नहीं होगी। Burning in the stomach, stomach में बर्निंग होगी after three hours after a meal, meal कोई भी खाना, कोई भी मील लिया उसके तीन घंटे बाद। Followed by a dull pressure feel होगा, गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंसेस देखने पर को मिलेंगे, साफ पेन होगा लिवर रीजन में। ये सारे अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन के सिम्टम्स होंगे, उसी टाइप के सिम्टम्स हमें देखने को मिलेंगे। एब्डोमेन में क्या है, stitching pain in the liver, spleen and abdomen, stitching pain देखने को मिल रहा है लिवर में, स्प्लीन में और एब्डोमेन में। Stitches under the short ribs, जो शॉर्ट रिब्स हैं उनके अंदर स्टिचेस, हर जगह स्टिचेस फील हो रहे हैं, थ्रोट में स्टिचेस फील हो रहे हैं, एब्डोमेन में हो रहे हैं, माउथ में भी हो रहे थे, फेस में भी हो रहे थे, ईयर में भी हो रहे थे, तो हर जगह स्टिचेस फील हो रहे हैं, इसको स्टिचिंग फीलिंग है हर जगह। एब्डोमेन में स्टिचिंग पेन है, लिवर स्प्लीन एब्डोमेन में स्टिचेस फील हो रहे हैं, शॉर्ट रिब्स में लेफ्ट साइड, तो एक साइड का हमें एक पॉइंट मिला है, ये लेफ्ट साइड है। अभी तक हमने जितनी मेडिसिन पढ़ी है उन सब में लेफ्ट साइडेड सिम्टम थे, बस एक मेडिसिन पढ़ी थी जिसमें राइट साइडेड सिम्टम्स थे, उस मेडिसिन का नाम कमेंट सेक्शन में बताना। Diarrhoea with much fetid flatus, flatus, बहुत ज़्यादा फीटेड फ्लैटस के साथ डायरिया होगा। फीटेड स्टूल आएंगे। यूरिनरी सिम्टम्स क्या है, स्टिचेस होंगे यूरेथ्रा में, स्टिचेस फील होंगे। Sudden and violent urge to micturate, अब इंटॉक्सिकेशन है, ज़्यादा पानी पिएगा, बार बार मिक्चुरेशन की अर्ज होगी, ये नॉर्मल सी बात है, फ्रीक्वेंट मिक्चुरेशन। तो ये था हमारा Agaricus Muscarius का पार्ट वन। क्योंकि ये बहुत बड़ी मेडिसिन है तो हम बाकी बची हुई मेडिसिन पार्ट टू में कवर करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, और अगर कोई भी डाउट है या फिर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट में बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि थोड़ा मोटिवेशन मिले मुझे वीडियो बनाने के लिए। Thanks for watching.